नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट सौरभ Technuter से हूं और आज हम आपके लिए लेके आए हैं truke की ये नई ईयरबड्स जिसका नाम है आपको truke Buds S2 Lite। इसका हम करेंगे आपके लिए डिटेल रिव्यू और जानेंगे कि ये ईयरबड्स कैसा है। तो आइए अपने इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं बॉक्स के ऊपर जो जो मेंशन है उससे। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको डिवाइस का नाम Buds S2 Lite यहाँ मेंशन है। यहाँ पे आपको truke की ब्रांडिंग दी गई है। यहाँ पे आपको मेंशन है कि ये जो आपको ईयरबड्स है ये आपको स्लाइडिंग सिंक टेक्नोलॉजी के साथ आता है और यहाँ पे देखिए ये आपको एक मेड इन इंडिया वाला ईयरबड्स है। इसके ठीक पीछे यहाँ पे इसके सारे फीचर्स मेंशन है, वो मैं आपको बताना चाहूंगा। तो ये देखिए कलर जो है इसके अंदर जो हमें मिलेगा वो है ब्लैक। यहाँ पे मेड इन इंडिया मेंशन है। ये जो आपको ईयरबड्स है ये आपको पावरफुल डीप बेस के साथ आता है। 10 घंटे का आपको प्ले टाइम आपको मिलेगा एक बार चार्ज करने के बाद। स्लाइडिंग सिंक टेक्नोलॉजी के साथ आता है। इसके अलावा ये ईयरबड्स जो है ये आपको एआई पावर्ड नॉइस कैंसलेशन वाला ईयरबड्स है और ये 55 मिली सेकेंड अल्ट्रा लो लेटेंसी के साथ आता है। तो ये तो बातें हो गई इसके फीचर्स के बारे में। आइए अब हम एक काम करते हैं कि यहाँ से इसके रैपर को हटाते हैं और बॉक्स के अंदर से इसके आइटम्स को निकालते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर आपको कौन-कौन से आइटम्स आपको मिलेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे ये पूरा खाली है। बॉक्स के ठीक ऊपर यहाँ पे देखिए truke Buds S2 Lite यहाँ पे है, ये आप देख सकते हैं। इसको यहाँ पे इसके रैपर से हम निकालते हैं। तो यहाँ पे देखिए truke की ब्रांडिंग दी गई है। यहाँ पे इसके ईयरबड्स हैं, इसको हम जरा साइड में रखते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर और आपको क्या-क्या मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये बॉक्स भी पूरा खाली हो चुका है। तो ये देखिए बॉक्स के अंदर से मैंने सारे आइटम्स को निकाल लिए हैं। ये देखिए ये है आपको different different shapes and size के ईयरबड्स हैं। ये है इसका यूएसबी टाइप सी वाला आपको चार्जिंग कॉर्ड, ये है वारंटी कार्ड और ये है आपको यूजर मैनुअल, ये आप देख सकते हैं। ये सारे आइटम्स आपको बॉक्स के अंदर से आपको मिलता है। ये देख सकते हैं truke की ये आपको Buds S2 Lite आप यहाँ पे देखिए। आइए अब हम इसके डिजाइन के बारे में बात करेंगे। तो इसके ठीक ऊपर यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको truke की ब्रांडिंग दी गई है। इसके ठीक नीचे यहाँ पे इसका चार्जिंग पोर्ट एरिया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं।
इसके ठीक पीछे यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे कुछ नहीं है और इसको आप ऐसे स्लाइड करोगे तो यहाँ पे इसके दोनों ईयरबड्स आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है लेफ्ट और ये राइट। और ये देखिए यहाँ पे चार्जिंग लाइट यहाँ पे जल रही है, जिससे कि पता चलेगा कि ये जो आपको ईयरबड्स हैं ये कितना चार्ज है। यहीं पे आप देख सकते हैं चार्जिंग लाइट। यहाँ पे मैं इसको बंद करता हूँ और फिर इसको हम खोलते हैं। ये देखिए चार्जिंग लाइट यहाँ पे जल रही है। और अब हम यहाँ से इन दोनों ईयरबड्स को हम बाहर निकालेंगे। ये देखिए यहाँ पे मैंने दोनों ईयरबड्स को बाहर निकाल लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं काफी प्रीमियम क्वालिटी का ये दोनों ईयरबड्स लग रहा है। इन दोनों में यहाँ सामने की तरफ यहाँ पे truke की ब्रांडिंग दी गई है। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको किसी डिवाइस के साथ कनेक्ट करने के लिए यहाँ पे आपको ग्रीन और व्हाइट कलर का लाइट आपको जल रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इसको हम अपने स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट करते हैं, उसके बाद इस ईयरबड्स के बारे में बात करेंगे। यहाँ देखिए, यहाँ पे मैंने इसको जैसे ही कनेक्ट कर लिया अपने स्मार्टफोन के साथ, तो यहाँ पे अब लाइट नहीं जल रहा है। तो ये तो बातें हो गई इसके ईयरबड्स के डिजाइन के बारे में और इसके चार्जिंग केस के डिजाइन के बारे में। आइए अब हम एक काम करते हैं कि इसको अपने कानों में पहनते हैं और इसके ऊपर हम साउंड की क्वालिटी और इसके फिटिंग को हम टेस्ट करेंगे कि इसको कानों में पहनने के बाद इसकी फिटिंग कैसी है, अपने सर को अगर हम हिलाएंगे तो क्या ये गिरता है या नहीं गिरता है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने ईयरबड्स को अपने कानों में पहन लिया है और इसके ऊपर हम सबसे पहले इसके फिटिंग को हम टेस्ट करेंगे कि इसकी फिटिंग कैसी है। तो इसके लिए हम अपने सर को काफी तेजी से हिलाते हैं। तो यहाँ पे आपने देखा कि यहाँ पे मैंने अपने सर को काफी तेजी से हिलाया, फिर भी ये दोनों जो आपको ईयरबड्स हैं ये हमारे कानों से बाहर नहीं निकले हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि इसकी जो फिटिंग है वो काफी अच्छी है, काफी कॉम्पैक्ट है। आइए अब हम इसके ऊपर साउंड की क्वालिटी को टेस्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने अपने इस स्मार्टफोन के साथ इसको कनेक्ट कर लिया है और अब हम यहाँ पे साउंड की क्वालिटी को टेस्ट करने के लिए इसके ऊपर अब हम एक गाने को प्ले कर रहे हैं। यहाँ पे मैंने एक गाने को प्ले कर दिया है और अगर हम गाने की क्वालिटी की बात करें तो गाने की क्वालिटी काफी अच्छी है। म्यूजिक और लिरिक्स जो है काफी अच्छे से सिंक्रोनाइज हो रहा है और एक काफी अच्छा इकोसिस्टम मेरे कानों में आपको क्रिएट हो रहा है। तो ये काफी एक अच्छा मुझे आपको ईयरबड्स लगा यहाँ पे truke का। तो ये जो, और इसके अलावा मैं आपको एक और बात बताना चाहूँगा कि इसकी तो फिटिंग तो अच्छी है, साउंड की क्वालिटी अच्छी है। इसके अलावा अभी मुझे कुछ पता नहीं चल रहा है कि मैंने अभी अपने कानों में कुछ लगाया भी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं काफी अच्छे से यहाँ पे ये फिट हो चुका है। तो दोस्तों आपको ये ईयरबड्स कैसा लगा ये आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर हमें जरूर बताएं। इसका प्राइस कितना है, इसको आप कहाँ से खरीदोगे, ये सारी बातें मैं नीचे डिस्क्रिप्शन एरिया में आपके साथ शेयर कर दूंगा। अब मैं आपसे इस वीडियो से विदा लेना चाहूंगा। Sayonara, take care, thank you.